इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रिलिंग, बोरिंग और लेमिंग उपरेशन के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं ड्रिलिंग उपरेशन की तो ड्रिलिंग एक ऐसा उपरेशन होता है जिसमें material या फिर work piece में circular shape का hole किया जाता है और इस circular shape का hole करने के लिए cutting tool का इस्तेमाल किया जाता है जिसे की drill bit के नाम से जाना जाता है अब बात करते है boring operation की तो boring operation एक ऐसा operation होता है जिसमें की जो हमने hole किया होता है उस hole के diameter को increase करना boring का काम होता है मतलब hole को enlarge करने के लिए boring operation perform किया जाता है Boring Operation में एक Single Point Cutting Tool का इस्तेमाल किया जाता है जिसे की Boring Tool के नाम से जाना जाता है अब बात करते हैं Rimming Operation की तो Rimming एक तरह से Finishing Processor Rimming में क्या होता है जो हमने Hole औरेडी डिल किया होता है अंदर की Walls को अगर हमने Smooth करना है Rimming का इस्तेमाल किया जाता है तो Rimming में एक Multipoint Cutting Tool का इस्तेमाल किया जाता है जिसे की Rimmer के नाम से जाना जाता है